हेलो गईस वेल्कम बैक टो मैं चैनल अलोप्रिया दोस्तों आज मैं आपके लिए बहुत इंट्रेस्टिंग से चीज लेकर आगई हूँ और हमारा आज का टॉफिक है कि हम सर्दियों में अपने बालों में नारियल के तेल को केसे सही तरीके से लगा सकते हैं कई सारे लोग स आगए तरीके से नारियल के तेल को अपने बालों अप्लाइक से करना है वह आज मैं बताने वाने हैं तो जिलिए जादा बति हुआ हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं तो दोस्तों सबसे पहले आपको लेना एक बड़ा बरतन और लेनी हैं एक कटोरी बड़े बरतन में के अकोडिंग आप लोग ले सकते हो और उसके बाद में आपको इस कटोरी को उसी बरतन में रहने देना है आपको थोड़ी थोड़ी देर में चेक करते रहना है कि उसकी जो तेल की जो हैवीनस है जो उसके गरमा हट है वो कितनी है आपको उंगली डालकर बार-बार चेक करना जब आपको लगने लगए कि तरीखेसे गरम हो गया है और आप आप इसे अप्लाई करना ही। है। अपनी बालों की चड़ों में अपको अप्लाई करना ही। इससे अपनी बालों की चड़ों मस्बूथ होगी। और आपकी जो बाल जड़ी की सबस्या है सर्दियों में जो पाल काफी जड़ जड़ते हैं वह भी नहीं होगा अपने पूरे बालों में अप्लाई करके दिखाऊंगी इस तरीके से पहले आप दो पार्टिशन कर सकते हैं अगर आपके बाल जड़े कर सकते हैं ज्यादा तर आपको अपनी जड़ों में इसे अप्लाई करना है क्योंकि आप इतना जड़ा इसे अपनी जड़ों में अप्ल तो इस तरीके से आपको आपने बालों को रिपैर करना मिलेगा साथ ही आपके बाल मजबूथ होंगे कि जड़े मजबूथ होगी तूतना जड़ना और डेंडर्फ की प्रोग्लम भी तूल हो जाएगी और फ्रेंड्स गर्म तेल का एक फादा है आपके बालों में ये अच्छा लगा होगा तो लाइक और कमेट जरूर किज़ेगा साथ ही मेरे चैनल को कर लेटेटेटेगा सबस्क्राइब और बेल आइकन को कर लेटेश्ट और नहीं आने वाली वीडियो आपको अपसे पहले मिलती रहे तो फीड में लेंगे तक तक पे लिए पाई